एक प्रेमिका ने अपनी पत्नी के साथ मिलकर अपने ही प्रेमी को उतारा मौत के घाट। हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Keshav Saini आपके सामने एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। दोस्तों आज की जो कहानी है वो है बांदा की। उत्तर प्रदेश में एक ज़िला पड़ता है बांदा। उस ज़िले में एक थाना पड़ता है बबेरू। उस थाने में एक गांव पड़ता है सतनियाब। उस गांव का रहने वाला एक व्यक्ति होता है जिस व्यक्ति का नाम होता है अरुणेश। अरुणेश की पत्नी का नाम वर्षा होता है और उनका गांव का ही एक दोस्त होता है जिस दोस्त का नाम होता है देवेश। देवेश की पत्नी का नाम गीता होता है। अरुणेश शादीशुदा होने के पश्चात भी जो उसका दोस्त होता है जिसका नाम होता है देवेश, उसकी पत्नी के साथ उसका प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। दोस्तों उसकी जो पत्नी होती थी वो चोरी चुपके जो उसका प्रेमी होता है उसको मिलने के लिए बुलाया करती थी। दोस्तों वो फ़ोन पर भी चोरी चुपके जब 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 उसका पति घर पर नहीं होता था, जो देवेश है वो घर पर नहीं होता था, तो वो फ़ोन पर बात करती थी। जब इसके बारे में जो उसका पति होता है देवेश, उसको पता चलता है तो वो अपनी पत्नी को डांटता है और समझाता है और जो उसका दोस्त होता है Aruneshsatanyavबaberuकहानीcrimestory, उससे भी अपने घर आने के लिए मना करता है। लेकिन जो अरुणेश होता है वो नहीं मानता है। इसके पश्चात वो अपनी पत्नी के साथ, जो उसकी पत्नी होती है गीता, गीता के साथ मिलकर उसको मारने की प्लानिंग बनाते हैं। जो अरुणेश होता है अरुणेश को मारने की प्लानिंग बनाते हैं। इसके पश्चात 10 दिसंबर सन 2023 को जो अरुणेश होता है वो गांव के ही एक व्यक्ति सुनील यादव के यहाँ ट्रैक्टर का भाड़ा लेने के लिए जाते हैं। जाने के पश्चात वो उधर से एक धान का कट्टा लेकर जो सुनील यादव होते हैं उनकी बाइक पर आते हैं। आने के पश्चात रास्ते में ही जो बाइक होती है उसमें पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। ख़त्म होने के पश्चात वो उस बाइक से उतरकर पैदल ही चलना शुरू कर देते हैं और अपने घर के लिए जाना शुरू कर देते हैं। इतने ही गाड़ी बाइक से जैसे ही उतरते हैं वो अपनी पत्नी जिसका नाम होता है वर्षा, वर्षा को फ़ोन करते हैं और खाना बनाने के लिए कहते हैं। इसके पश्चात वो वहाँ से कुछ ही चलते हैं, इतने ही उनकी जो प्रेमिका होती है जिसका नाम होता है गीता, गीता का फ़ोन आ जाता है और वो उन्हें मिलने के लिए गांव के ही एक विद्यालय होता है, सरकारी उच्च विद्यालय होता है, उसमें मिलने के लिए बुलाती है। जो अरुणेश होते हैं वो मिलने के लिए चले जाते हैं। वो प्लानिंग के अनुसार उसकी जो पत्नी होती है और जो उसकी प्रेमिका होती है जिसका नाम होता है गीता और उसका पति, वो दोनों प्लानिंग के अनुसार उसे मारने की पूरी तैयारी कर रखी थी उन्होंने पहले से। अब वो जैसे ही अरुणेश सरकारी स्कूल में पहुंचता है, पहुंचने के पश्चात जो गीता होती है वो उसके जो पैंट शर्ट होते हैं उनको उतरवाती है कि जिसके कारण वो वहाँ से भाग ना सके। इसके पश्चात वो उससे गले मिलती है और गले मिलते ही पीछे से प्लानिंग के अनुसार उसका जो पति है वो आ जाता है और आकर रस्सी से गला घोंटकर उसकी हत्या कर देता है और कुछ कील भी होती है, कील के द्वारा उसकी हत्या कर देता है। हत्या करने के पश्चात स्कूल का, स्कूल में एक शौचालय होता है, उसके पीछे एक, अ, शौचालय के पास में एक दीवार होती है, उसके पीछे झाड़ियों में उसको दुबका देते हैं। दुबकाने के पश्चात वो अपने घर के लिए फरार हो जाते हैं। इधर जो अरुणेश होता है उसके घर वाले जो हैं वो फ़ोन कर रहे थे, लेकिन उसका जो फ़ोन था वो बंद आ रहा था। इसके पश्चात वो गांव के लोगों को बताते हैं और इधर उधर ढूंढना शुरू करते हैं, लेकिन उस रात नहीं मिलते हैं। इसके पश्चात 11 दिसंबर सन 2023 दिन सोमवार को जो अरुणेश के परिवार वाले होते हैं वो बबेरू थाने में जाते हैं और उसके लापता होने की तहरीर देते हैं। तहरीर देने के पश्चात जो पुलिस होती है वो जांच करना शुरू कर देती है। जांच के दौरान 12 दिसंबर सन 2023 की देर शाम जो अरुणेश होता है उसका शव जो एक गांव का उच्च विद्यालय होता है, सरकारी विद्यालय होता है, उसमें एक शौचालय था। शौचालय की बाउंड्री के पीछे ही जस्ट झाड़ियों में उसका शव मिल जाता है। मिलने के पश्चात जब लोगों को पता चलता है तो गांव में एक प्रकार से दुखी का माहौल हो जाता है। इसके पश्चात पुलिस उस सबको पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और जो अरुणेश का फ़ोन होता है उसको सर्विस लाइन पर लगाती है। लगाने के पश्चात उसमें जांच पड़ताल करती है तो उसमें पता चलता है कि उसका जो दोस्त होता है देवेश, उसके, उससे उसकी लास्ट बात हुई थी। पुलिस शक के आधार पर जो उसका दोस्त होता है देवेश, उसको गिरफ्तार कर लेती है और गिरफ्तार करने के पश्चात उससे पूछताछ करती है। पहले वो इधर उधर की बातें करता है और बाद में वो इस जुल्म को कबूल कर लेता है। पुलिस उसकी जो पत्नी होती है उसको भी गिरफ्तार कर लेती है, जिसका नाम होता है गीता, क्योंकि इन दोनों की प्लानिंग के अनुसार ही उसकी हत्या की गई थी। पुलिस अध्यक्ष अंकुर अग्रवाल ने बताया है कि पुलिस ने 24 घंटे के अंदर इस केस का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने जो मृतक होते हैं उनकी प्रेमिका, जिसका नाम होता है गीता, व उसके पति जिसका नाम होता है देवेश, दोनों को गिरफ्तार कर लिया है और उनके पास से आला कत्ल नायलॉन की रस्सी व नुकीली कील बरामद कर ली गई है। फिलहाल में दोनों को गिरफ्तार कर लिया है और इनको जल्द ही जेल भेज दिया जाएगा। दोस्तों, आज की कहानी को सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं है, सिर्फ आपको जागरूक करना है। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आज की कहानी को हमने प्राप्त किया है हिंदी न्यूज़ 18 और आज तक न्यूज़ और यूपी तक news, Amar Ujala news, Navbharat news, ETV Bharat news और अमृत विचार न्यूज़। इन सभी न्यूज़ से मिलकर इस कहानी को तैयार किया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट कहानी के साथ, बने रहिएगा हमारे चैनल पर।